हलो दोस्तो मेरा नाम है सौरावब और आप सभी का टैकी सौरावब योट्यूब चनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप अपने वट्सेप की होम स्क्रिन में अपनी फोटो या फिर किसी की भी फोटो कैसे सेट कर सकते हैं यहाँ पर आप जिसागे देख सकते हैं मैंने अपने WhatsApp की Home Screen में अपनी फोटो सेट कर रखी है इसी तरीके से दोस्तो आप अपने WhatsApp की Home Screen में अपना फोटो या फिर किसी का भी फोटो अगर सेट करना चाहते हैं तो चलिए दोस्तो ज़्यादा टाइम आपका विस्ट नहीं करते हैं इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक छोटी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ सबसे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजे उसके बाद दूस्तो नीचे रेड़ वाले बटन को दबा कर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और नोटिफिकरेशन की बैल को दबा के एक छोटी सी अप्लिकेशन को डाउनलोड करनी पड़ेगी जिस अप्लिकेशन का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं इस अप्लिकेशन को आपको कैसे डाउनलोड करना है कैसे इंस्टॉल करना है वो सब कुछ मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना सबसे पहले इस अप्लिकेशन को आपको ओपेन करना है ओपेन करने के बाद दोस्तों इसमें कैसे अपनी फोटो सेट करनी है वो मैं आपको बता देता हूं तो यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं इस अप्लिकेशन को उपिन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर आपको नीचे जाना है नीचे जाने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम अपनी गैलरे से कोई भी एक फोटो चूस कर लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरी के से हम कोई भी एक फोटो यहाँ पर चूस कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको यह जो mock-up overlay का option दिख रहा है, आपको इसे on कर दिना है, इसे on करने के लिए दोस्तों यहाँ पर यह आपसे एक permission माँगेगा, तो आपको इस application की जो permission है उससे आपको allow कर दिनी है, यहाँ पर आप जिसा के देख सकते हैं, यहाँ पर हम इसे allow कर लैते हैं, उसके बाद बापस से हम back कर देना है, यहाँ पर आप जिसा के देख सकते हैं, यहाँ पर आपने इस आपस इसे adjust कर सकते हैं, 60, 70, 80, आप जितना रखना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे select कर सकते हैं, इतना करने के बाद दोस्तों, अगर हम बापस वट्स्प में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो फोटो है वो यहाँ पर सेट हो चुकिए है जो भी हम अपने वर्टसेप को यूज करेंगे तो यह जो फोटो है वो काफी सांदार तरीके से यहाँ पर आ जाएगी यहाँ पर आप जिसागी देख सकते हैं इसी के साथ द अब दोस्तो बात आती है कि इस application को आप कैसे download करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ इस application को download कर कैसे करना है उसके लिए दोस्तो आप जो हमारी ये वीडियो देख रहे हैं इस video के title के ओपर click करना है जैसी दोस्तो आप title के ओपर click करेंगे तो नीचे आपको description open हो जाएगा और यहाँ पर आपको इस application की link मिल जाएगी, तो इसी link के उपर क्लिक करके आप इस application को बहुत easily दोस्तो डाउनलोड कर सकते हैं, I hope दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके, bell icon को press जरूर कर लिजिए, तो चलिए दोस्तो फिर मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई